hello guys, कैसे हो आप सब। स्वागत है आप सभी का मेरे और एक नए ब्लॉग में। तो आज के ब्लॉग की शुरुआत हो रही है सुबह के 11 बजे से। सबसे पहले आप सभी को karwa chauth की हार्दिक शुभकामनाएं। माता रानी आप सभी के ऊपर अपनी कृपा बनाए रखे। और पूजा वगैरह करने की सारी तैयारी मैंने कर ली है।
आज हम पूजा करने के लिए मंदिर में जा रहे जा रहे हैं, क्योंकि डेली तो हम घर में पूजा करते ही हैं, तो आज मंदिर में जाकर पूजा करेंगे। तो साथ में मेरी परिवार से मेरी जेठानी है जो वो मेरे साथ पूजा करने के लिए आई हुई हैं। और अभी हम जा रहे थे मंदिर में। और आप सभी देख सकते हैं आज हमारे यहाँ पर मौसम थोड़े थोड़ी धूप और थोड़े बादल हैं, थोड़ा मौसम ठंडा भी है आज। और बच्चे भी हमारे साथ आए हुए हैं, आप सभी देख सकते हैं। और अभी हम पहुंच गए थे पहुंच गए हैं मंदिर में माथा टेकने के लिए, पूजा करने के लिए। यहाँ पर काफ़ी हवा चली हुई थी और ठंडा भी हो गया था मौसम। तो अब हम पहुंच गए हैं मंदिर में और हमने धूप वगैरह की। मंदिर बंद था आज। ज़्यादातर मंदिर पहाड़ों में बंद ही होते हैं क्योंकि यहाँ पर पंडित वगैरह नहीं बैठते हैं रोज़। यहाँ पर जो है मंदिर कभी-कभी खुलता है, किसी-किसी दिन, खास दिन, खास मौके पर ही मंदिर खुलते हैं। यहाँ पर डेली मंदिर नहीं खुलते क्योंकि यहाँ पर पंडित वगैरह भी नहीं बैठते। तो अभी हमने पूजा वगैरह करने के बाद हम मंदिर की परिक्रमा करने लगे। परिक्रमा करने के बाद हमने माथा टेका और नतमस्तक किया। तो आप ये सब देख सकते हैं यहाँ पर और लोग भी आ गए थे पूजा करने के लिए, क्योंकि आज karwa chauth है। तो आज यहाँ पर लेडीज़ें पूजा करने के लिए आएंगी और यहीं पर कथा वगैरह भी पढ़ती हैं। पर हमने घर जाकर कथा पढ़नी है और शाम की तैयारी भी करनी है, इसलिए अभी हम पूजा वगैरह करके यहाँ से निकल पड़े थे घर के लिए। और हवा काफ़ी तेज़ चली हुई थी यहाँ पर, ठंडी हवा चली हुई थी काफ़ी। तो अभी हम आ चुके थे घर के लिए। और यहाँ पर बीच में छोटा सा मंदिर भी आता है, तो हमने वहाँ पर भी जोत जगाई और धूप वगैरह की।
धूप करने के बाद हम यहाँ से भी निकल पड़े घर के लिए। तो गाइस आप सभी को मेरी वीडियो कैसी लगती है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो हम यहाँ से भी निकल पड़े थे और अब हम आ चुके थे घर पे और ये है मेरा फाइनल लुक। तो आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मैं कैसी लग रही हूँ। और ये मेरी मेहंदी है, आप सभी बताइए कि मेहंदी कैसे लगी हुई है। ये मैंने खुद लगाई है अपने हाथों में मेहंदी, आप सब देख सकते हैं। कमेंट करके बताइए कैसी लगी आप सभी को। और अब मैं पूजा वगैरह करने के लिए सामान जो भी सामग्री होती है उसको लेकर मैं बाहर आ गई हूँ, क्योंकि अभी चांद बस निकलने ही वाला है। और पहले मैंने यहाँ पर पूजा की, उसके बाद फिर मैंने चांद की पूजा की, क्योंकि अभी चांद निकल चुका है।
तो यहाँ पर मैंने चंदा मामा की आरती उतारी। आरती उतारने के बाद फूल फूल चढ़ाए और जो हम कथा सुनते समय चावल या गेहूं अपने चुन्नी में बांधते हैं उससे अर्घ दिया। अर्घ देने के बाद चांद को देखते हैं, उसके बाद फिर हम पति को देख देखते हैं। पति को देखा और उसके बाद पहले मैंने पति को मिठाई खिलाई। मिठाई खिलाने के बाद उन्होंने फिर मुझे पानी पिलाया। इस बार मैंने karwa chauth जो है बिल्कुल सिंपल तरीके से मनाया। आप सभी के यहाँ कैसे मनाते हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पर मैंने पति से आशीर्वाद लिया। तो आप सभी को मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।